दोस्तों, कुछ दिन पहले हम आपको बताए थे कि कैसे आप अपने घर बैठे आप अपना तत्काल pan card बना सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आप वीडियो नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, तो आप वहां से आप क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आप तत्काल pan card बनाए होंगे तो आपको पता होगा कि आपके pan card के ऊपर आपका फादर्स नेम और आपका सिग्नेचर नहीं होगा, और साथ ही साथ आपके आधार कार्ड में जो भी फोटो है वही फोटो आपके pan card में होगा। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने pan card के ऊपर आप अपना फादर्स नेम, सिग्नेचर और साथ ही साथ आप अपना फोटो जो आधार कार्ड में जो फोटो है उसको आप चेंज करके घर के पते पर आसानी से आप एक महीना के अंदर या पंद्रह दिन के अंदर आप अपने घर के पते पर मंगा सकते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए ताकि आपको कभी भी जब भी आप इस तरह का प्रोसेस करें तो आपको किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आप यहाँ N S D L PAN card लिख के सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद अगला इंटरफेस कुछ इस तरह का खुल के आ जाएगा, जिसमें आपको यहाँ एक ऑप्शन दिया गया है ऑनलाइन पैन एप्लीकेशन NSDL, उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अगला इंटरफेस कुछ इस तरह का खुल के आ जाएगा। यदि आप गूगल में सर्च नहीं करना चाहते तो नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, उस पर क्लिक करने के बाद डायरेक्ट इस वाले पेज पर आ जाएंगे। इस पेज पर आने के बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन दिया गया है एप्लीकेशन टाइप, उस वाले ऑप्शन में आप चेंजेस और correction in existing PAN data वाले ऑप्शन को आप सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन दिया गया है कैटेगरी का, उसमें आप इंडिविजुअल वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद जब आप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ एक अप्लीकेंट इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन दिया गया है, ठीक है। उसमें आपको यहाँ टाइटल अपने अनुसार सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ नेम फिलअप करना होगा, ठीक है। आपको नेम कुछ इस तरह का फिलअप करना होगा, जैसे कि फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम, ठीक है। आपको नेम किस तरह फिलअप करना है आप एग्जाम्पल के तौर पे बगल में देख सकते हैं। यदि आपका मिडिल नेम नहीं है तो आप इसे ब्लैंक छोड़ देंगे। इसके बाद आपको नीचे में डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है। डेट ऑफ बर्थ जब इंटर करेंगे तो आपको यहाँ मोबाइल कीपैड का यूज़ नहीं करना है, बल्कि जो कैलेंडर दिया गया है उसको यूज़ करना है, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ इंटर करने के बाद आप यहाँ ईमेल आईडी को इंटर कर लेंगे। उसके बाद आप अपना मोबाइल नंबर को इंटर कर लेंगे। मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद आपको यहाँ एस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे में pan card नंबर को फिलअप करने का ऑप्शन दिया गया है, तो आप यहाँ अपना pan card नंबर को इंटर कर लेंगे। इंटर करने के बाद आपको उसके नीचे एक छोटा सा बॉक्स दिया गया है, उसको आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद जब आप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ कैप्चा कोड डालने का ऑप्शन दिया गया है, ठीक है। तो आपको इस कैप्चा को यहाँ पे इंटर कर लेना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम अपने सभी ऑप्शन को फिलअप कर लेते हैं। सभी डिटेल्स फिलअप करने के बाद आपको यहाँ सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अगला इंटरफेस कुछ इस तरह का खुल के आ जाएगा, जिसमें आपको यहाँ एक टोकन नंबर दे दिया गया है। यदि बाय मिस्टेक से आप फॉर्म फिलअप करते वक्त लॉगआउट हो जाते हैं तो आप इस टोकन आईडी को फिलअप करके आप जहां से आप लॉगआउट हुए हैं वहीं से आप अपने फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए आपको इस टोकन नंबर को नोट करके रख लेना है, ठीक है। अब आप नीचे में देखेंगे तो आपको यहाँ एक continue with PAN application form का एक ऑप्शन दिया गया है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अगला इंटरफेस कुछ इस तरह का ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको यहाँ नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ second option submit scanned image through e sign वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आप यहाँ देखेंगे कि आपको एक ऑप्शन दिया गया है, यदि आप अपने घर के पते पर फिजिकल पैन कार्ड प्राप्त करना चाहते हैं तो आप यहाँ एस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आप यहाँ देखेंगे कि आपको यहाँ अपना पैन कार्ड नंबर यहाँ शो होगा। उसके बाद आपको नीचे में आधार नंबर का एक ऑप्शन दिया गया है, इसमें आपको यहाँ आधार नंबर का लास्ट फोर डिजिट को यहाँ इंटर कर लेना है। इंटर करने के बाद आपको यहाँ नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको एक ऑप्शन दिया गया है नेम एज पर आधार। आपके आधार कार्ड में जिस तरह आपका नेम है उसी तरह यहाँ पे आपको अपना नेम फिलअप करना होगा। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आप यहाँ देखेंगे तो आपका जो नेम होगा वह यहाँ शो होगा, ठीक है। उसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ भी शो होगा। उसके बाद आपको यहाँ अपना जेंडर को सिलेक्ट कर लेना है। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ तीन ऑप्शन दिया गया है, पहला फोटो मिसमैच, सिग्नेचर मिसमैच और पेरेंट्स डिटेल मिसमैच। इसमें तीनों ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन दिया गया है फादर्स नेम का, ठीक है। तो आपको यहाँ अपना फादर्स नेम को इंटर कर लेना है। आपको फादर्स नेम कुछ इस तरह का इंटर करना होगा, जैसे कि फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम, ठीक है। यदि फादर्स के नेम में यहाँ आपका मिडिल नेम नहीं है तो आप इसे ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद मदर्स नेम इंटर करने का ऑप्शन दिया गया है। आप यहाँ अपने मदर्स नेम को इंटर कर सकते हैं या ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं, या ऑप्शनल दिया गया है, ठीक है। उसके बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन दिया गया है parents name to be printed on the PAN card. आप अपने पैन कार्ड के ऊपर किसका नेम रखना चाहते हैं, पिता का या माता का, आप जिसका भी नाम रखना चाहते हैं तो आप यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे। तो हम यहाँ अपने पैन कार्ड के ऊपर फादर्स नेम रखना चाहते हैं, इसलिए हम फादर्स नेम को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अगला इंटरफेस कुछ इस तरह का खुल के आ जाएगा, जिसमें आपको यहाँ नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको एक ऑप्शन दिया गया है रेसिडेंस, ठीक है, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ अपना एड्रेस फिलअप करना होगा। आपका जो होम एड्रेस है उसको यहाँ पे फिलअप करना होगा, ठीक है। यदि आपका फ्लैट या होम नंबर है तो आप यहाँ इंटर कर सकते हैं, अदरवाइज इसे आप ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे में विलेज नेम इंटर करने का ऑप्शन दिया गया है, ठीक है। विलेज नेम इंटर करने के बाद आपको नीचे में एक और ऑप्शन दिया गया है पोस्ट ऑफिस का, वहाँ पे आपको पोस्ट ऑफिस इंटर कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ ब्लॉक या सब डिवीज़न को यहाँ इंटर कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ डिस्ट्रिक्ट नेम को इंटर कर लेना है। डिस्ट्रिक्ट नेम इंटर करने के बाद आपको यहाँ एक ऑप्शन दिया गया है कंट्री नेम का, ठीक है। तो आप यहाँ कंट्री नेम को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ स्टेट या यूनियन टेरिटरी का ऑप्शन दिया गया है, ठीक है। उसमें आपको यहाँ स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको उसी के नीचे अपना पिन कोड इंटर कर लेना होगा, ठीक है। पिन कोड इंटर करने के बाद आपको उसी के नीचे जीआईपी कोड दिया गया, उसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ कंट्री कोड वाले ऑप्शन में आपको कंट्री कोड सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि यदि आप यहाँ इंडिया लिखेंगे तो, तो आपको यहाँ कंट्री कोड आपका दिख जाएगा, ठीक है। उसमें आपको यहाँ सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको नीचे में आपका मोबाइल नंबर और आपका ईमेल आईडी शो होगा। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। उसके बाद आपको नीचे में एक नेक्स्ट का ऑप्शन दिया गया है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद अगला इंटरफेस कुछ इस तरह का खुल के आ जाएगा, जिसमें आपको यहाँ प्रूफ के तौर पर कुछ डॉक्यूमेंट को अपलोड करना होगा। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के तौर पर यहाँ पे आपको कुछ डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। यहाँ आपको आधार कार्ड को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसी के नीचे एक प्रूफ ऑफ एड्रेस का ऑप्शन दिया गया है, इसमें भी आपको आधार कार्ड को ही सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको proof of date of birth में आपको आधार कार्ड को ही सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। आधार कार्ड सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन दिया गया है प्रूफ ऑफ पैन, ठीक है। pan card के रूप में आप जो भी प्रूफ देना चाहते हैं, जैसे कि आप अपना pan card का फोटो दे सकते हैं या अलॉटमेंट लेटर भी दे सकते हैं या नो डॉक्यूमेंट को भी चूज कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ अपना pan card का कॉपी देना चाहते हैं, इसलिए हम कॉपी ऑफ pan card वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। इसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको एक नीचे में ऑप्शन दिया गया है डिक्लेरेशन का, ठीक है। तो यहाँ आपको अपना नेम को फिलअप कर लेना होगा। नेम फिलअप करने के बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन दिया गया है हिम सेल्फ या हर सेल्फ, ठीक है। तो आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन हिम सेल्फ वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद जब आप नीचे आएंगे तो उसके बाद आपको यहाँ जितना भी आप documents को अपलोड करना चाहते हैं वो यहाँ इंटर कर लेंगे, ठीक है। नंबर के रूप में आप यहाँ इंटर कर लेंगे। जैसे कि हम अपना आधार कार्ड और pan card का फोटो अपलोड करना चाहते हैं, इसलिए हम यहाँ टू इंटर कर लेते हैं। टू इंटर करने के बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन दिया गया है प्लेस का, उसमें आप अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम लिख लेंगे। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ एक ऑप्शन दिया गया है अपलोड फोटो एंड सिग्नेचर का, ठीक है। इसमें आपको यहाँ फोटो और सिग्नेचर को अपलोड करना होगा। आप जो भी फोटो और सिग्नेचर को अपलोड करेंगे उसका जो मैक्सिमम फाइल साइज होगा वह पचास के बी होगा। पचास के बी से आपका जो मैक्सिमम फाइल होगा वो ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। यदि आपको किसी भी फोटो का मैक्सिमम फाइल साइज कम करने के लिए नहीं आता है तो जैसे कि आप देख सकते हैं थंबनेल के रूप में हम बगल में दिखा रहे हैं, उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, जिसे क्लिक करके आप किसी भी फोटो की MB size को आप कम कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको फोटो अपलोड करने के लिए जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि रेड कॉर्नर में आपको एक प्लस का साइन दिया गया है, ठीक है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप आपका फोटो जहाँ भी है उसे आप सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, नीचे में जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि अपलोड का एक ऑप्शन दिया गया है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपका जो फोटो है वो अपलोड हो जाएगा। अपलोड होने के बाद आपका जो फोटो है वो यहाँ दिखने लगेगा, ठीक है। उसके बाद उसी तरह आपको सिग्नेचर को अपलोड करना है। सिग्नेचर को अपलोड करने के लिए उसी तरह आपको रेड कॉर्नर में एक प्लस का साइन दिया गया है, उस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। अब आपका जहाँ भी सिग्नेचर है उसे आप सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद उसी तरह आपको नीचे में एक अपलोड का ऑप्शन दिया गया है, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपका जो सिग्नेचर है वो यहाँ दिखने लगेगा, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि फोटो और सिग्नेचर यहाँ दिखने लगा है। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आप जो भी प्रूफ के तौर पर डॉक्यूमेंट को दिए हैं उस डॉक्यूमेंट को यहाँ अपलोड करना होगा। आप जो भी डॉक्यूमेंट को अपलोड करेंगे वो PDF के फॉर्म में होना चाहिए, ठीक है। और उस PDF का जो फाइल साइज होगा वह तीन सौ के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। यदि आपको किसी भी PDF का फाइल साइज कम करने के लिए नहीं आता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, जहां से क्लिक करके आप किसी भी PDF के फाइल साइज के MB size को कम कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना आधार कार्ड को अपलोड करना है। इसके लिए आपको रेड कॉर्नर वाले सेक्शन में आपको प्लस का ऑप्शन दिया गया है, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब आपका जहाँ भी आधार कार्ड है उसे आप सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपको ऊपर में एक अपलोड का ऑप्शन दिया गया है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपका जो PDF होगा वो अपलोड हो जाएगा। अपलोड होने के बाद आपके PDF का जो नंबर होगा वह यहाँ दिखने लगेगा। उसके बाद आपको अपना pan card का कॉपी अपलोड करना है, ठीक है। इसके लिए आपको क्या करना है, ऐड documents वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं कि नीचे में एक और फाइल अपलोड करने के लिए ऑप्शन दे दिया गया है, तो उस प्लस वाले सेक्शन पे आपको क्लिक कर देना है। अब आपका जहाँ भी pan card का कॉपी होगा उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। सिलेक्ट करने के बाद आपको फिर से एक ऊपर में एक अपलोड का ऑप्शन दिया गया है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब आपका जो pan card है वो अपलोड हो जाएगा, ठीक है।
टोटल documents को अपलोड करने के बाद आपको नीचे में एक सबमिट का ऑप्शन दिया गया है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अगला इंटरफेस कुछ इस तरह का खुल के आ जाएगा, जिसमें आपका जो पर्सनल डिटेल्स होगा ओपन होकर आ जाएगा, ठीक है। अब जैसे कि आपको यहाँ एक ऑप्शन दिया गया है आधार नंबर का, ठीक है, उस सेक्शन वाले में आपको आप आधार नंबर का फर्स्ट एट डिजिट को यहाँ इंटर कर लेना है। इंटर करने के बाद अभी तक आप जो भी फॉर्म फिलअप किए होंगे वह यहाँ शो होगा। आपको लगता है कि कुछ भी गलत है तो आप यहाँ नीचे में आपको एक ऑप्शन दिया गया है एडिट का, ठीक है, उस एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अभी आप एडिट कर सकते हैं। यदि आपको लगता है कि सब चीज़ सही है तो आपको उसी के बगल में एक ऑप्शन दिया गया है प्रोसीड, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अगला इंटरफेस कुछ इस तरह का खुल के आ जाता है, जिसमें आप अपने pan card में जो भी चेंज कराना चाहते हैं उसके लिए आपको यहाँ पेमेंट करना होगा। उसके बाद आपको पेमेंट करने के लिए दो गेटवे ओपन हो जाता है, पहला ऑनलाइन पेमेंट थ्रू पेटीएम और दूसरा online payment through bill desk. तो आपको सेकंड वाले option online payment through bill desk वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। सिलेक्ट करने के बाद जब आप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ देखने को मिलेगा कि आपको एक सौ छः रुपये नब्बे पैसा पेमेंट करना है, ठीक है। उसके बाद जब आप नीचे देखेंगे तो आपको यहाँ एक ऑप्शन दिया गया है I agree to term of service, उस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद नीचे में एक ऑप्शन दिया गया है प्रोसीड टू पेमेंट, उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अगला इंटरफेस कुछ इस तरह का खुल के आ जाएगा, जिसमें आपका यहाँ ट्रांजैक्शन आईडी दे दिया जाएगा और आप जितना भी पेमेंट करेंगे वह यहाँ शो होगा। उसके बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन दिया गया है पे कन्फर्म, ठीक है, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अगला इंटरफेस कुछ इस तरह का खुल के आ जाएगा। अब आप जिसके माध्यम से भी पेमेंट करना चाहते हैं वह यहाँ ओपन हो जाएगा। जैसे कि आप क्रेडिट कार्ड के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं या डेबिट कार्ड के माध्यम से कर सकते हैं या इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से आप पेमेंट कर सकते हैं या वॉलेट, कैश कार्ड या क्यूआर कोड या यूपीआई के माध्यम से आप पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ सेकंड वाला ऑप्शन डेबिट कार्ड या ATM कार्ड को सिलेक्ट कर लेते हैं। डेबिट कार्ड को सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं कि आपका यहाँ डेबिट कार्ड का डिटेल्स फिलअप करने के लिए ऑप्शन दे दिया गया है, जिसमें आपको यहाँ कार्ड नंबर फिलअप करना होगा, फिर आपका जो डेबिट कार्ड का एक्सपायरी डेट होगा उसको यहाँ पे इंटर करना होगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ सीवीवी नंबर इंटर कर लेना है। अब आपका ATM कार्ड या डेबिट कार्ड जिस व्यक्ति के नाम पे ATM कार्ड या डेबिट कार्ड है उसका यहाँ नेम इंटर कर लेना होगा, ठीक है। डेबिट कार्ड्स का डिटेल फिलअप करने के बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन दिया गया है मेक पेमेंट, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अगला इंटरफेस कुछ इस तरह का खुल के जाएगा, जिसमें आपको यहाँ कुछ देर तक वेट कर लेना है। आपका जो अगला पेज है वो लोडिंग हो रहा है, ठीक है। अब आपके बैंक में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस पर एक सिक्स डिजिट का ओटीपी सेंड किया जाएगा, उसको यहाँ पे इंटर कर लेना है। ओटीपी इंटर करने के बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन दिया गया है सबमिट, ठीक है, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अगला इंटरफेस कुछ इस तरह का खुल के आ जाएगा, जिसमें आपको यहाँ कुछ देर तक वेट कर लेना है। आपका जो पेज है वो लोडिंग हो रहा है, यहाँ आपको ना ही बैक करना है ना ही पेज को रिफ्रेश करना है, ठीक है। अब आप देख सकते हैं कि आपका जो पेमेंट है हो चुका है, आपका जो पैसा है वो कट चुका है, ठीक है। उसके बाद अगला इंटरफेस कुछ इस तरह का खुल के जाएगा, जिसमें आपका जो पेमेंट होगा उसका रिसिप्ट दे दिया जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ स्क्रीनशॉट करके रख लेना है। उसके बाद आपको नीचे में एक कंटिन्यू का ऑप्शन दिया गया है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अगला इंटरफेस कुछ इस तरह का खुल के आ जाएगा, जिसमें आपको यहाँ आधार के माध्यम से ई के वाई सी किया जाएगा, ठीक है। इसके लिए आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं कि आपको एक छोटा सा बॉक्स दिया गया है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जब आप नीचे आ जाएंगे तो आपको एक ऑप्शन दिया गया है ऑथेंटिकेशन, ठीक है, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अगला इंटरफेस कुछ इस तरह का खुल के आ जाएगा, जिसमें आपको यहाँ एक ऑप्शन दिया गया है ओटीपी ऑथेंटिकेशन, ठीक है, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद अगला इंटरफेस कुछ इस तरह का खुल के जाएगा, जिसमें आपके मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी पर एक सिक्स डिजिट का ओटीपी सेंड किया जाएगा, ठीक है। तो उसको यहाँ पे इंटर कर लेना है। आप देख सकते हैं कि नीचे में एक ओटीपी वाले सेक्शन में आपको यहाँ ओटीपी इंटर कर लेना है। ओटीपी इंटर करने के बाद आपको नीचे में एक सबमिट का ऑप्शन दिया गया है, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अगला इंटरफेस कुछ इस तरह का खुल के आ जाएगा, जिसमें आपको यहाँ एक ऑप्शन दिया गया है कंटिन्यू विथ ई साइन, ठीक है, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद अगला इंटरफेस कुछ इस तरह का खुल के आ जाएगा, जिसमें आपको यहाँ एक छोटा सा बॉक्स दिया गया है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आप नीचे में देखेंगे तो आपको यहाँ अपना आधार नंबर इंटर करना होगा। आपको एक बार फिर से आपका आधार नंबर वेरीफाई किया जाएगा, ठीक है। आधार नंबर इंटर करने के बाद आपको नीचे में एक सेंड ओटीपी का ऑप्शन दिया गया है, तो आपको उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ कुछ देर तक वेट कर लेना है। आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस पर एक सिक्स डिजिट का ओटीपी सेंड किया जाएगा, ठीक है। उसको यहाँ पे इंटर कर लेना है। ओटीपी इंटर करने के बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन दिया गया है वेरीफाई ओटीपी, ठीक है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ कुछ देर तक वेट कर लेना, आपका जो ओटीपी है वो वेरीफाई हो रहा है, ठीक है। उसके बाद अगला इंटरफेस कुछ इस तरह का खुल के आ जाएगा, जिसमें आप अपने pan card में जो भी चेंज कराना चाहते हैं उसका एक एक्नॉलेजमेंट स्लिप दे दिया गया है, ठीक है। उसको यहाँ पे आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि डाउनलोड PDF का एक ऑप्शन दिया गया है, उस पर आप क्लिक कर आप अपने एक्नॉलेजमेंट स्लिप को डाउनलोड कर सकते हैं, या आप इसे डायरेक्ट ओपन भी कर सकते हैं, ठीक है। ओपन करने के लिए आप जब नीचे आएंगे तो आपको यहाँ अपना PDF फाइल ओपन करने के लिए एक पासवर्ड इंटर करना होगा, ठीक है। तो आपका जो पासवर्ड होगा वो आपका डेट ऑफ बर्थ होगा, तो आपको यहाँ डेट ऑफ बर्थ को इंटर कर लेना है। आपका जो पासवर्ड होगा कुछ इस तरह का होगा, जैसे कि आप बगल में देख सकते हैं कि एग्जाम्पल के तौर पर पासवर्ड दिखाया गया है, ठीक है। अब आपको पासवर्ड इंटर कर लेना है। इंटर करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं कि आप जो भी अपने pan card में चेंजेस कराना चाहते हैं उसका एक एक्नॉलेजमेंट स्लिप दे दिया गया है, ठीक है। इसको आप डाउनलोड करके रख सकते हैं। उसके बाद आप प्रूफ के तौर पे आप जो भी डॉक्यूमेंट दिए होंगे वह यहाँ शो होगा। जैसे कि हम आधार कार्ड और, और pan card का कॉपी दिए थे तो वह यहाँ शो हो रहा है, ठीक है। अब आपको यहाँ सात दिन तक वेट कर लेना है। आपका जो pan card है वो घर के पते पर बाय पोस्ट के माध्यम से सेंड कर दिया जाता है। यदि आपका होम विलेज में पड़ता है तो आपको pan card रिसीव होने में एक महीना तक का भी टाइम लग सकता है, ठीक है।
दोस्तों आशा करता हूं कि आज का वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहा होगा। यदि इस वीडियो से आपको थोड़ा सा भी सीखने को मिला होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, share कर दीजिए और चैनल को भी subscribe कर लीजिए, क्योंकि इस तरह का जब भी कोई नया वीडियो अपलोड हो तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।